तो 70 तो यहाँ भी है, 70 यहाँ भी है, यहाँ पे 70 अ फ्यू हो गया, यहाँ पे 70 फ्यू हो गया। कैसे? कॉन्टेक्स्ट, रिलेशन, रिलेट किससे कर रहे हो आप? 70 को रिलेट कर रहे हो 100 से तो वो अ फ्यू है, 1000 से कर रहे हो तो फिर वो फ्यू है। अब इसी की जगह दूसरे नंबर लिख के देख लो, 7 कर लो, 10 कर लो, 7 टू 10 जो है अ फ्यू हो गया, 7 टू 100 जो है वो फ्यू हो गया। तो जो 7 है वही अ फ्यू हो जाएगा, वही फ्यू हो जाएगा डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन। तो फ्यू अ फ्यू जो है वो सेम अमाउंट को रेफर कर सकते हैं, सेम नंबर को रेफर कर सकते हैं, वो डिपेंड करता है आप उसको रिलेट किससे कर रहे हो। तो फ्यू अ फ्यू जो है ना, ये एब्सोल्यूट वैल्यूज नहीं है, ये है relative values, relative to what is referred to, relative उससे जिसको आप रेफर कर रहे हो, जिससे रिलेट कर रहे हो। जीरो जो है, ठीक है, मान लो कोई पर्सन है, उसको 100 रुपए की जरूरत है, ठीक है, और हमने उसको जीरो रुपीज दे दिए। एक पर्सन है, उसको वन थाउजेंड रुपीज की जरूरत है, तो क्या हमने उसको जीरो रुपीज दे दिए? तो ये तो नो रहेगा, ये यहाँ भी नो है और यहाँ भी नो है, ये एब्सोल्यूट वैल्यू है। जीरो जो है वो एब्सोल्यूट वैल्यू है। फ्यू अ फ्यू जिस वैल्यू को, नंबर को, अमाउंट को रेफर करते हैं वो डेफिनेट, वो मतलब एब्सोल्यूट नहीं होता, वो वेरिएबल होता है, वो वेरी करता है कि आप उसको रिलेट किससे कर रहे हो। अब मान लो ये जो हमने सेंटेंस लिखा है the few people are trustworthy nowadays, अगर ये केवल इतना ही लिखा हो तो द फ्यू तो तब भी गलत होगा, लेकिन फिर आप फ्यू लिखो, आप फ्यू लिखो, कोई भी सही होगा, मीनिंग बदल जाएगा। अब जैसे हमने लिखा few people are trustworthy nowadays, तो इसका मतलब क्या हो गया? Almost no people are trustworthy nowadays, ये एक मीनिंग हो गया। आप फ्यू लिख देंगे तो वो भी सही होगा, some people are trustworthy nowadays, ये लोगों के अपने अपने एक्सपीरियंसेस हैं। अब मान लो कोई एक पर्सन है, वो 100 लोगों को जानता था और 100 में से उसको 90 लोगों ने धोखा दिया, तो फिर वो तो फ्यू ही कहेगा, तो यही कहेगा ना, वो तो कहेगा भाई लोग आजकल तो ट्रस्टवर्दी नहीं होते, है ना। अब मान लो कोई पर्सन ऐसा है, उसका अपना अनुभव ऐसा है कि उसने देखा कि नहीं भाई कुछ लोग होते भी, 100 में से 40-45 लोग ईमानदार निकले, भरोसा कर सकते हो उन पे, तो फिर वो क्या कहेगा, आप ही कहेगा। तो ये तो वेरी करता है कि आपके इंटरेक्शंस क्या रहे, आपके अनुभव क्या रहे, आप अपने अनुभव के हिसाब से लिखो। आपको ज्यादा ठगने वाले लोग मिले तो आप कह दो फ्यू, आपको ठीक ठाक लोग भी मिले साथ निभाने वाले भी तो आप कह दो अ फ्यू। तो it is up to you, तो दोनों सही है। लेकिन हम इसको रिलेट कैसे कर रहे हैं इस डोंट ट्रस्ट एवरीवन, हम कह रहे हैं सबका भरोसा मत करो। तो हम किसी को ये सलाह दे रहे हैं कि सबका भरोसा मत करो, सबको भरोसा, सबका भरोसा नहीं करो, ये सलाह हम कब देंगे? जब लोग ट्रस्टवर्दी होंगे या नहीं होंगे? नहीं होंगे तभी देनी पड़ेगी ऐसी सलाह, ठीक है। तो कहने का मतलब जो हमारा यहाँ पे रिक्वायर्ड मीनिंग है वो नेगेटिव या पॉजिटिव? नेगेटिव। भाई आप किसी को ये सलाह क्यों दोगे कि सबका भरोसा मत करो? लोग ट्रस्टवर्दी हैं इसलिए सलाह दे रहे हो कि नहीं है इसलिए दे रहे हो? नहीं है इसलिए दे रहे हो, तो नेगेटिव मीनिंग चाहिए, नेगेटिव मीनिंग चाहिए तो लिखो फिर।